अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे welcome कहती हूँ। आज जो स्टोरी हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Toba Tek Singh, जिसको Saadat Hasan Manto ने लिखा है। ये मंटो की बहुत ही इम्पोर्टेंट शॉर्ट स्टोरी है। इस शॉर्ट स्टोरी में बेसिकली Saadat Hasan Manto ने जो पाकिस्तान की और इंडिया की पार्टीशन हुई थी उस सीन को डिपिक्ट किया है। अब जिस टाइम पे सब कॉन्टिनेंट की डिवीजन हो रही थी, इंडिया और पाकिस्तान अलग हो रहे थे, उस टाइम पे दो स्कूल ऑफ थॉट थे। नंबर वन, ऐसा स्कूल ऑफ थॉट जो कि प्रेफरेंस देता था पार्टीशन को, क्योंकि मुसलमान और हिंदू अपने कल्चर, अपने लैंग्वेज, अपने रिलीजन हर लिहाज से एक दूसरे से अलग थे। मुसलमानों का यकीन एक खुदा पे था, तो जो हिंदू थे उनका एक से ज़्यादा खुदा पे यकीन था। मुसलमानों के जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस थी वो डिफरेंट थी हिंदुओं से, जिस वजह से बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन बेस्ड और रेसिज्म बेस्ड भी एलिमेंट प्रेजेंट थे। इसी बेस पे कुछ लोगों की डिमांड थी कि उनको सेपरेट कर दिया जाए और एक उनका सेपरेट होमलैंड बना दिया जाए ताकि वो अपने अल्लाह की इबादत आज़ादी से कर सकें, अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस आज़ादी से कर सकें और अपनी लाइफ को पीसफुली स्पेंड कर सकें अपने दीन के अकॉर्डिंग। और दूसरा स्कूल ऑफ थॉट ये था जो चाहता था कि पार्टीशन ना हो, हम लोग इकट्ठे रहें, आपस में इकट्ठे से पीसफुली रहें, क्योंकि अगर पार्टीशन हो जाएगी तो ब्लड शेड होगा और ब्लड शेड होगा तो बहुत सी डेथ और डिके और डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, इसीलिए पार्टीशन नहीं होनी चाहिए। क्योंकि अब ये दो स्कूल ऑफ थॉट थे, अब इन दो स्कूल ऑफ थॉट्स की बेस पे minority rights, minority rights, racism, discrimination, इन सब को भी माइंड में रखा गया और सोचा गया कि अगर पार्टीशन नहीं होती तो वहाँ पे कौन से एलिमेंट्स आ सकते हैं। एक तो रेसिज्म का एलिमेंट आ सकता है बहुत स्ट्रॉन्गली, दूसरा डिस्क्रिमिनेशन का एलिमेंट आ सकता है, तीसरा आइडेंटिटी क्राइसिस का एलिमेंट आ सकता है, चौथा रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन का भी आ सकता है। जैसा कि जो फर्स्ट स्कूल ऑफ थॉट था उनका बिलीफ ये था कि अगर पार्टीशन ना की जाए की गई तो एक टाइम ऐसा आएगा जब हिंदू मुस्लिम्स को सप्रेस्ड करेंगे, या फिर एक टाइम ऐसा आएगा जब मुस्लिम हिंदू को सप्रेस्ड करेंगे। मुस्लिम जो है वो हिंदुओं को उनकी रिलीजियस प्रैक्टिसेस नहीं करने देंगे, या फिर हिंदू जो है वो मुस्लिम्स को उनकी रिलीजियस प्रैक्टिसेस नहीं करने देंगे। माइनॉरिटी राइट्स जो है वो प्रॉपर वे में नहीं प्रोवाइड किए जाएंगे। तो इन्हीं पॉइंट्स को माइंड में रखते हुए सब कॉन्टिनेंट की पार्टीशन कर दी गई। इंडिया और पाकिस्तान सेपरेट सेपरेट होमलैंड बना दिए गए। और फिर उस ड्यूरेशन के अंदर बहुत सी फैमिलीज़ को ट्रॉमा फील फेस करना पड़ा था। कई मुसलमानों को शहीद किया गया, कई जो हिंदू थे उनको उनको भी मारा गया, कई सिखों को मारा गया, कई मुसलमानों को मारा गया। बहुत ब्लड शेड हुआ, बहुत सेक्रीफाइस करना पड़ा। फिर एट the end India एक सेपरेट होमलैंड और पाकिस्तान एक सेपरेट होमलैंड बन गया, जहाँ पे पाकिस्तान में मुसलमान अपने रिलीजियस प्रैक्टिसेस बड़े आराम से कर रहे हैं और हिंदुस्तान में जो हिंदू हैं वो अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस बड़े ईजीली बड़े आराम से कर रहे हैं। तो बेसिकली ये दो स्कूल ऑफ थॉट थे। नंबर वन जो कि पार्टीशन को सपोर्ट कर रहे थे इन फैक्ट्स को सामने रखते हुए। नंबर टू जो कि पार्टीशन को सपोर्ट नहीं कर रहे थे अदर्स फैक्टर्स को सामने रखते हुए जो मैंने आपको बताया। तो Saadat Hasan Mantoo जो है ये भी एंटी पार्टीशन राइटर है जो कि पार्टीशंस को सपोर्ट नहीं कर रहा था। ठीक है, ये हक में नहीं था कि ये पार्टीशन हो, सेपरेशन की जाए। इसी तरह दूसरे भी राइटर्स हैं जिन्होंने फिर उस पार्टीशंस की पिक्चर को हमारे सामने लेकर आए, जैसे कि खुशवंत सिंह, उसके बाद बैप्सी सिधवा। तो ऐसे राइटर जो कि पार्टीशन के बाद की पिक्चर हमें दिखाएं उनको हम कहते हैं पोस्ट पार्टीशन राइटर्स। और ऐसी स्टोरी जो कि पार्टीशन को सपोर्ट ना कर रही उसको हम कहते हैं एंटी पार्टीशन स्टोरी। इस स्टोरी के अंदर जो हम थीम देखेंगे वो थीम पार्टीशन का होगा और पार्टीशन के बाद जो इसके इमोशनल और साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स हुए थे ह्यूमन साइकी के ऊपर, उसके बारे में बात की जाएगी। इंपॉर्टेंट थीम इसमें स्ट्रगल फॉर आइडेंटिटी दिखाया जाएगा, डिस्प्लेसमेंट दिखाई जाएगी। तो ये इसकी इसकी कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी। अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी समरी को, Toba Tek Singh. जब ये समरी स्टार्ट होती है, जब सब कॉन्टिनेंट से, बरसगीर से इंडिया और पाकिस्तान सेपरेट हो गए, तो उसके दो तीन साल बाद हुकूमत को ख्याल आता है कि क्यों ना जो पागल है हमारे, जो लुनेटिक्स है हमारे, जो जेलों में बंद है, पागल खानों में बंद है, उनको भी एक्सचेंज कर लिया जाए आपस में। जो मुसलमान पागल हैं उनको पाकिस्तान भेज दिया जाए और जो सिख और हिंदू पागल हैं उनको हिंदुस्तान भेज दिया जाए। इस पर डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस हुई। जब कॉन्फ्रेंस हुई तो कॉन्फ्रेंस में ये बात फिक्स कर ली कि ठीक है, हम लोग आपस में जो लुनेटिक्स हैं उनको आपस में एक्सचेंज कर लेंगे। फिर जो मुसलमान पागल थे उनके जो रिश्तेदार थे जो हिंदू में ही रह रहे थे, हिंदुस्तान में ही रह रहे थे, उनको वहीं रहने दिया और जो बाकी थे उनको आगे भेज दिया गया। अब जब ये खबर एक्सचेंज करने की लाहौर के पागल खाने में पहुंचती है तो वहाँ पे जितने भी पागल मौजूद हैं वो आपस में डिस्कशन करना शुरू कर देते हैं। उनमें से एक मुसलमान पागल है जो बारह साल से ज़मींदार अखबार पढ़ रहा है। अब जब उसको ये न्यूज़ मिलती है तो वो पूछता है मौलवी साहब से, कहता है मौलवी साहब ये पाकिस्तान क्या होता है? फिर जो मौलवी साहब हैं बड़ा ही गौर फिक्र करने के बाद कहते हैं हिंदुस्तान में एक ऐसी जगह जहाँ उस तरह बनते हैं।
ये जवाब सुनकर बड़ा मुतमईन हो जाता है वो मुसलमान पागल। इसी तरह एक सिख पागल दूसरे सिख पागल से पूछता है, सरदार जी हमें हिंदुस्तान क्यों भेजा जा रहा है, हमें तो वहाँ कोई बोली भी नहीं आती। दूसरा दूसरा मुस्कुराता है और कहता है, मुझे तो हिंदुस्तानों की बोली आती है, हिंदुस्तानी बड़े शैतानी अकड़ अकड़ कर फिरते हैं। यहाँ पे ये एक जगह क्रिटिसाइज़ किया गया है हिंदूज़ को और एक जगह क्रिटिसाइज़ किया गया है मुस्लिम्स को। जब उसने बात की उस तरह बनते हैं, इट मीन्स वो कह रहा है कि तेज़ तरार होते हैं। जब उसने बात की अकड़ अकड़ के फिरते हैं, इट मीन्स के ये भी तेज़ तरार होते हैं। जो कोटेशन है इंग्लिश में वो मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे आपको शो कर दी हुई हैं, ये दोनों कोटेशंस। फिर इसके बाद ना एक दिन नहाते हुए एक मुसलमान पागल ज़ोर ज़ोर से नारे लगाने लग पड़ता है, पाकिस्तान जिंदाबाद। इसने इतनी ज़ोर से नारा लगाया कि फिसल के फर्श पे गिर गया और बेहोश हो गया। अब कुछ पागल यहाँ पे ऐसे थे जो कि एक्चुअली में पागल नहीं थे, वो क्रिमिनल्स थे और उन्होंने बहुत बड़े केसेस किए हुए थे, बहुत बड़े क्रिमिनल्स किए हुए, क्राइम किए हुए थे और इनके जो रिलेटिव्स थे उन्होंने अफसरों को, ऑफिसर्स को पैसे दे दू कर इनको जेल में भिजवाया था ताकि इनको सज़ाए मौत ना सुना दी जाए। अब ऐसे क्रिमिनल्स यानी कि ऐसे मैड जो कि एक्चुअली मैड मैन नहीं थे, क्रिमिनल्स थे, उनको ये बात कुछ कुछ समझ आ रही थी कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान अब तकसीम हो गए, सेपरेट हो रहे हैं, अलग अलग कंट्री बनने वाली है। और कुछ कुछ समझ आ रही थी कि हिंदुस्तान को क्यों तकसीम किया गया है, लेकिन जो रियल वाक़यात थे, रियल जो इंसिडेंट्स थे, उनको उनको इस चीज़ की खबर नहीं थी। और इनको सिर्फ इतना पता था कि एक आदमी मोहम्मद अली जिन्ना है जिसे कायद आज़म कहते हैं, उसने मुसलमानों के लिए अलहदा मुल्क बनाया जिसका नाम पाकिस्तान है। ये कहाँ है, इसकी प्लेस क्या है, इसकी जगह क्या है, किसी को कुछ नहीं पता था। और सब पागल यही कुछ सोच रहे थे कि क्या वो पाकिस्तान में है या हिंदुस्तान में। अगर हिंदुस्तान में है तो पाकिस्तान कहाँ है, अगर वो पाकिस्तान में है तो ये कैसे हो सकता है, क्योंकि कुछ अरसा पहले तो वो तो हिंदुस्तान में ही थे। और एक पागल इस हिंदुस्तान और पाकिस्तान और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के चक्कर में ऐसा फंसा कि वो और पागल हो गया और झाड़ू देते देते वो दरख्त पर चढ़ गया, फिर टहनी पे बैठ गया और दो घंटे मुसलसल तकरीर करता रहा, कंटिन्यूसली वो तकरीर करता रहा, जो कि पाकिस्तान और इंडिया के सेंसिटिव सूरत हाल पे थी। जो वहाँ पे सोल्जर्स थे उन्होंने इसको नीचे उतारने की कोशिश तो की, इसको डराया धमकाया, लेकिन उसने कहा I do not want to live in India and Pakistan, I am going to make my home right here on this trees. कि मैं हिंदुस्तान में रहना चाहता हूँ ना पाकिस्तान में, मैं इस दरख्त पे ही रहूँगा, मैं यहाँ पे अपना घर बनाऊँगा। फिर कुछ टाइम बाद जब ये थोड़ा सेट हुआ तो दरख्त से नीचे उतरा और अपने सिख और हिंदू दोस्तों को गले लग के रोने लग पड़ा। और इसके दिल इस बात से भर आया था, इसलिए इमोशनल हो गया था कि अगर मैं यानी कि चला जाता हूँ यहाँ से तो तुम दोनों मीन्स जो इसके हिंदू और सिख दोस्त है वो तो इसको छोड़कर हिंदुस्तान चले जाएंगे और मैं फिर पाकिस्तान में रह जाऊँगा, तुम लोग तो मेरे दोस्त हो, हम सेपरेट हो जाएंगे। फिर इसमें एक एमएससी।
पास रेडियो इंजीनियर है जो कि मुसलमान था, ये भी एक पागल है, दूसरे पागल से बिल्कुल अलग था, ये ज़्यादा टाइम जो है खामोश रहता था। इसके बाद एक और पागल था जो कि एक फैट मैन था, एक फैट मैड। ये चिन्योट का एक मोटा सा मुसलमान पागल था जो मुस्लिम लीग का एक रुकन भी रह चुका हुआ है, एक मेंबर रह चुका हुआ है। दिन में पंद्रह सोलह मरतबा ये नहाया करता था, लेकिन इसने अपनी आदत छोड़ दी और इसका नाम मोहम्मद अली था, इस मोटे मुसलमान आदमी का। अब इसने क्या कह दिया, एक दिन इसने अपने जंगले में, अपने पिंजरे में जिसमें कैद है ना, ऐलान कर दिया कि मैं मोहम्मद अली कायद आज़म हूँ, ठीक है, कि वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है। इसको देखकर एक सिख पागल था, उसने कह दिया जी मैं मास्टर तारा सिंह हूँ। फिर इन दोनों में लड़ाई शुरू हो गई और इन दोनों में इतनी लड़ाई हुई कि ब्लड शेड होने के चांसेस थे। इसी बेस पे इनको सेपरेट कर दिया गया, ख़तरनाक पागल करार देकर। अब लाहौर में एक लॉयर था, लॉयर मीन्स ये भी एक पागल ही था, एक नौजवान हिंदू वकील। इसको लड़की से, एक लड़की से मोहब्बत हो गई थी और मोहब्बत में ये नाकाम हो गया। नाकाम होकर ये भी एक पागल बन गया। जब इसको पता लगा कि अमृतसर जो है वो हिंदुस्तान में चला जाएगा तो इसको बड़ा दुख होता है, क्योंकि ये तो लाहौर में है और अमृतसर जा रहा है उसमें हिंदुस्तान में। इसको दुख क्यों होता है? क्योंकि अमृतसर में इसको जो लड़की जिसको पसंद करता था ना, वो लड़की रहती थी। तो इसको सोचता है कि अगर अमृतसर हिंदुस्तान में चला गया तो जो इसकी लड़की है वो भी हिंदुस्तान में चले जाएगी और ये दोनों अलग अलग हो जाएंगे। इसलिए जितने भी वो हिंदू और मुस्लिम लीडर्स थे ना, उनको गालियाँ देता था और कहता था उसकी वजह से जो मेरी महबूबा है वो हिंदुस्तानी बन गई और मैं पाकिस्तानी। फिर उसके बाद इसको कई दूसरे पागलों ने समझाया कि तुम अपना दिल मत बुरा करो, तुम जो हो ना, तुम हिंदुस्तान चले जाना अपनी महबूबा के पास, जहाँ पे तुम्हारी महबूबा होगी तुम उसके पास होगे तो तुम बिल्कुल खुशी खुशी रहोगे। लेकिन वो वकील कहता है कि मैं तो लाहौर नहीं छोड़ा चाहता क्योंकि मेरी प्रैक्टिसेस जो है वो लाहौर में अच्छी चल रही हैं, अमृतसर में वो अच्छी नहीं चलेंगी। फिर यूरोपियन वार्ड में ना दो एंग्लो इंडियन पागल रहते थे। अब जब इनको मालूम मालूम होता है ना कि हिंदुस्तान को आज़ाद करके अंग्रेज़ वापस चले गए हैं तो बड़ा ही दुख होता है इनको। और वो छुप छुप कर के ना आपस में घंटों घंटों यही बात करते रहते थे कि अब इनको कौन से पागल खाने में रखा जाएगा, इनकी अब पागल खाने के तौर पे क्या पोजीशन होगी, यूरोपियन वार्ड रहेगा क्या नहीं रहेगा, इसको उड़ा दिया जाएगा, ब्रेकफास्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्या इन्हें डबल रोटी की बजाय इंडियन चपाती तो नहीं खानी पड़ेगी। अब ये तो सारे पागल थे, लेकिन इन पागलों के अंदर एक और पागल था, वो था एक सिख।
इस सिख को इस पागल खाने में दाखिल हुए पंद्रह साल गुजर चुके थे और हर वक्त इस सिख की ज़ुबान से अजीब व गरीब किस्म के अल्फाज आते थे, जैसा कि ऊपर दी गरगर दी एनेक्स दी बेध्याना दी मंग दी डॉल ऑफ लालटेन। ये सिख ना दिन को सोता था ना रात को। इवन के इसके बारे में कहा जाता है कि ये कई कई रोज़ तक दीवारों के साथ टेक लगा के रहता था। हर वक्त खड़ा रहने की वजह से इसके पाँव भी सूज गए थे। पिंडलियाँ जो इसकी टांगें थी वो भी काफ़ी फूल गई थी। इसकी जिस्म में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी और उस पेन की वजह से ये लेट भी नहीं पाता था। अब जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बातें हो रही थी और पागलों के तबादले की बातें हो रही थी तो ये बड़ा गौर से सुनता था उनको। कोई इससे पूछता था कि तुम्हारा क्या ख्याल है इसके ऊपर, तो बड़ा ही ये ना सीरियस हो जाता था और सीरियस होकर जवाब देता होता था, ऊपर दी गड़गड़ दी एनेक्स दी बेध्याना दी मंग दी डाल of the government of Pakistan. लेकिन बाद में ऑफ दी पाकिस्तान गवर्नमेंट की जगह of the Toba Tek Singh government ने ले ली थी। और इसने दूसरे पागलों से पूछना शुरू कर दिया कि Toba Tek Singh कहाँ है, where is Toba Tek Singh. और ये बार बार Toba Tek Singh का इसलिए पूछता था क्योंकि ये Toba Tek Singh का रहने वाला था और कोई भी उस जगह पर मौजूद Toba Tek Singh की एग्जैक्ट पोजीशन को नहीं जानता था। और जो कोई बताने की कोशिश करता वो खुद कंफ्यूज हो जाता, कहता कि क-, सियालकोट ना पहले हिंदुस्तान में होता था, पर सुना है कि अब वो पाकिस्तान में है, क्या पता लाहौर जो अब पाकिस्तान में है कल हिंदुस्तान में चला जाए। मीन्स टू से सारे कंफ्यूज थे कि where is Toba Tek Singh, कुछ नहीं पता। ये जो बंदा था इसका नाम था बिशन सिंह। कौन? ये सिख जिसकी मैं बात कर रही हूँ। ये सिख जो था इसका नाम था बिशन सिंह। ये Toba Tek Singh में इसकी बहुत ज़्यादा ज़मीनें थी, लेकिन अचानक इसका दिमाग ख़राब हो गया और इसके रिश्तेदार जो है इसको जंजीरों में बांध कर पागल खाने में ले आए थे। ये बंदा पंद्रह साल से इस पागल खाने में रह रहा था, लेकिन आज तक इसने कभी भी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया था। महीने में एक बार इसके जो रिश्तेदार थे इससे मिलने के लिए आ जाया करते थे, लेकिन जब ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान की पार्टीशन का मसला शुरू हुआ था तो उस दौरान तक कोई भी इसके पास मिलने नहीं आया। अब बिशन सिंह को सारे वहाँ पे Toba Tek Singh कहा करते थे, क्योंकि ये Toba Tek Singh से बिलोंग करता था और ये Toba Tek Singh के बारे में पूछता रहता था, इसीलिए बिशन सिंह को सबके सब Toba Tek Singh कहकर पुकारा करते थे। बिशन सिंह, बिशन सिंह जो वो सालों के सालों नहीं नहाता था, इवन के ना नहाने की बेस पे इसकी दाढ़ी भी जम गई थी, लेकिन जब कोई मिलने के लिए आ रहा होता था तो इसको अंदाज़ा हो जाता था कि आज मुझसे मेरे मिलने के लिए आ रहे हैं लोग, मेरे शहर से, मेरे Toba Tek Singh से, मेरे गांव से। तो ये उस दिन बड़े अच्छे से नहाता, खुद को अच्छे से साफ़ सुथरा करके ना फिर कहता होता था, ऊपर दी गड़गड़ दी नेक्स्ट दी बेध्याना दी मंग of the wall of the लालटेन। बिशन सिंह की ना एक बेटी थी, उसका नाम था रूप कौर। वो बेटी जब भी अपने बाप को देखती थी ना, उसकी हालत देखकर बड़ा परेशान होती थी, बहुत रोती थी।
खैर, अब जब पाकिस्तान और इंडिया का वाक़या शुरू हुआ तो दूसरे पागलों से इसने पूछना शुरू कर दिया बार बार कि where is Toba Tek Singh, Toba Tek Singh कहाँ है, toba tek singh कहाँ है। और जब इसको लाइक एक प्रॉपर आंसर नहीं मिलता था फिर ये और परेशान होता था। और पार्टीशन के टाइम पे इससे कोई मिलने के लिए भी नहीं आ रहा था। अब जब कोई मिलने के लिए आ-, नहीं आ रहा था तो ये और परेशान रहने लग पड़ा। अब उस पागल खाने के अंदर एक पागल खाना ऐसा भी था, सॉरी एक पागल ऐसा भी था जो खुद को खुदा कहता था। अब जब एक रोज़ बिशन सिंह ने इससे पूछा कि toba tek singh पाकिस्तान में है या हिंदुस्तान में, तो उसने कहका लगाया, मीन्स वो हंसा और कहा वो पाकिस्तान में है ना हिंदुस्तान में, इसलिए कि मैंने अभी तक इसको हुक्म नहीं दिया। तो बिशन सिंह जो है वो इसकी बड़ी मिन्नत करता है, तरले करता है कि तुम उसको हु-, हुश-, हुक्म दे दो कि वो किस जगह होगा, कब होगा, पाकिस्तान में होगा, हिंदुस्तान में होगा, कहाँ होगा, तुम उसको ऑर्डर दे दो। लेकिन जो है ये खुदा, जो खुद को खुदा कह रहा है, ये आदमी, ये पागल, वो कहता है मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, मुझे दूसरे बहुत से काम करने हैं, मैं अभी तुम्हें ना इसको हुक्म नहीं दे सकता। इस पे बिशन सिंह तंग आ जाता है और गुस्से में आके बोलता है, ऊपर दी गड़गड़ दी एनेक्स दी बेध्याना दी मंग दी ऑल ऑफ दी वाहेगुरु जी दा खालसा एंड वाहेगुरु जी दी फतेह, जो बोले सो निहाल, सत श्री अकाल। ये जो लाइन है ना इसकी, ये यहाँ पर रिलीजन को इंडिकेट कर रही है कि तुम जोन से भी खुदा हो, मेरा जो खुदा है वो वाहेगुरु जी है। यहाँ पे सिख है, सिख अपने रिलीजन को इंडिकेट कर रहा है यहाँ पे। फिर उसके बाद जो राइटर ने लिखा है वो लिखा है कि इसका शायद ये मतलब था कि तुम मुसलमानों के खुदा हो, सिखों के खुदा होते तो ज़रूर मेरी सुनते। अब जब एक्सचेंज की बारी आई, एक्सचेंज से थोड़ी देर पहले इसका एक दोस्त toba tek singh से इससे मिलने के लिए आता है, उसका नाम है फजल दीन। फजल दीन जब इससे मिलने के लिए आता है तो ये इसको देखकर पीछे हट जाता है। फिर इसको सोल्जर्स रोकते हैं और कहते हैं ये तुम्हारा दोस्त है फजल दीन, तुमसे मिलने के लिए आया है। बिशन सिंह जो है फजल दीन को कुछ देर तक देखता है, फिर बड़बड़ाने लगता है। फजल दीन आगे बढ़कर इसके कंधे के ऊपर हाथ रखता है और कहता है कि मैं बड़े दिनों से सोच रहा था कि तुमसे मिलने के लिए आऊँ, तुम्हारा हाल चाल पूछूँ, लेकिन मसरूफ़ बहुत था, टाइम ही नहीं मिला मैं आ पाऊँ। फिर वो कहता है तुम्हारे जितने भी दोस्त थे, अहबाब थे, तुम्हारे जो घर वाले थे, वो बड़े आराम से, खैरियत से, अच्छे से हिंदुस्तान चले गए हैं। मुझसे जितनी हो सकी मैंने उनकी मदद कर दी। और तुम्हारी बेटी रूप कौर, वो कुछ कहते कहते रुक गया। बिशन सिंह को कुछ याद आने लगा। वो कहता है बेटी रूप कौर। फजल दीन ने रुक रुक कर कहा हाँ वो, वो भी ठीक ठाक है, इनके साथ ही चली गई।
इसके बाद बिशन सिंह खामोश रहता है। फजलदीन ने कहना शुरू किया कि उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं तुम्हारी हाल चाल पूछता रहा करूँ, मैं तुम्हारे पास आता रहा करूँ। अब सुना तुम हिंदुस्तान जा रहे हो, भाई बलबीर सिंह को और भाई वादा सिंह से मेरा सलाम कहना और बहन अमृत कौर से भी। भाई बलबीर से कहना कि फजलदीन खुश है, बिल्कुल ठीक है। और फिर ऐसे ही फजलदीन बातें करता रहता है। और उसके बाद फजलदीन जो है उसको मरुंडो की, ये होता है खाने वाली चीज़ होती है वो, उसको एक पोल्ट्री देता है, एक पैकेट देता है। वो बिशन सिंह जो है वो ले लेता है उससे। फिर वो पूछता है इससे फजलदीन से कि तुम मुझे बताओ Toba Tek Singh कहाँ है। फजलदीन बड़ा हैरान होता है, कहता है कहाँ, जहाँ पहले था वहीं पे ही होगा। बिशन सिंह पूछता है पाकिस्तान में है या हिंदुस्तान में? इस पे आगे से फजलदीन जवाब देता है हिंदुस्तान में। नहीं नहीं, पाकिस्तान में। अब बिशन सिंह जो है वो गुस्से में बोलता है, ऊपर दी गरगड़ दी एनेक्स दी बेध्याना दी मंग दी वंग दी doll of the Pakistan and India दूर फिटे मुँह। It means कि वो पार्टीशन के ऊपर लानत भेज रहा है, पार्टीशन के ऊपर फिटे मुँह कह रहा है, क्योंकि पार्टीशन ने आइडेंटिटी क्राइसिस क्रिएट कर दिया है। फिर इसके बाद तबादले का टाइम शुरू हो गया। जब तबादले का टाइम शुरू हुआ ना, जब तबादला कहते हैं एक्सचेंज को, एक जगह से दूसरी जगह भेजने को, कि अब जो मुसलमान हिंदू थे, जो मुसलमान पागल थे उनको पाकिस्तान भेजने का वक्त शुरू हुआ, और जो हिंदू और सिख पागल थे उनको हिंदुस्तान भेजने का वक्त शुरू हुआ। ये बहुत ही मुश्किल वक्त था। इसमें कई जो पागल थे वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे और कई पागलों को इस नारे के ऊपर गुस्सा आ रहा था और वो लड़ रहे थे। अब इसमें बिशन सिंह की बारी आई, क्योंकि बारी बारी जो पागल थे वो ऑफिसर के पास जाकर अपनी पर्सनल डिटेल्स दे रहे थे। अब जब बिशन सिंह की बारी आती है तो वो पूछता है ऑफिसर से कि where is Toba Tek Singh in India और पाकिस्तान। ऑफिसर बहुत ऊंची रस्ता है और कहता है ऑफ कोर्स पाकिस्तान में है। ये सुनकर बिशन सिंह जो है ना वो बड़ा उछल जाता है और एक तरफ भागता है और अपने बाकी दोस्तों के पास पहुंच जाता है। जिसमें पाकिस्तानी ऑफिसर्स थे वो इसको पकड़ के दूसरी तरफ लेके जाने लगे, मगर इसने चलने से इनकार कर दिया और कहता Toba Tek Singh कहाँ है, और ज़ोर ज़ोर से चलाने लगा। ऊपर दी गड़गड़ दी एनेक्स दी बेध्याना दी मंग दी wall of Toba Tek Singh and Pakistan. उसे बहुत समझाया गया कि देखो अब Toba Tek Singh हिंदुस्तान में चला गया है, अगर Toba Tek Singh हिंदुस्तान में नहीं गया ना तो वो फ़ौरन Toba Tek Singh को हिंदुस्तान भेज देंगे, लेकिन वो नहीं मानता। अब इसके ऊपर बड़ी ज़बरदस्ती की जाई की गई कि आ जाओ, मान जाओ, लेकिन कोशिश नाकाम रही, क्योंकि वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान इन दोनों के दरमियान एक जगह थी, वहाँ जाके खड़ा हो गया अपनी सूजी हुई टांगों के साथ कि अब कोई भी ताकत इसको वहाँ से हिला नहीं सकेगी। अब आदमी क्योंकि बहुत कमज़ोर था इसीलिए इसके ऊपर ज़बरदस्ती नहीं की गई, इसको वहीं खड़ा रहने दिया गया और बाकी सबको जो एक्सचेंज का काम था वो होता रहा। फिर सूरज के।
निकलने से पहले बिशन सिंह जो है वो एक ऊंची सी चीख मारता है और सब भाग कर वहाँ पे आते हैं और उसको देखते हैं कि एक आदमी जो पंद्रह साल से खड़ा रहा, कभी लेटा नहीं, कभी बैठा नहीं, आज वो उल्टे मुंह ज़मीन पर गिरा हुआ है, जिसकी एक तरफ क्या है, एक तरफ बार्ब वायर है और उस उस वायर की दूसरी साइड पे इंडिया के पागल हैं और एक तरफ ज़्यादा बार्ब वायर है और उसकी तरफ क्या है, पाकिस्तान के पागल हैं। और उसके दरमियान में, उस ज़मीन के टुकड़े के दरमियान में जिसका कोई नाम नहीं था, Toba Tek Singh लेटा हुआ था। और यहाँ पे ये summary हुई कंप्लीट। Toba Tek Singh लेटा हुआ था मुराद, बिशन सिंह लेटा हुआ था जो पूछता रहा Toba Tek Singh कहाँ है। और यहाँ पे इसकी सैडिस्टिक एंडिंग होती है, एक ट्रेजेडी थी। I hope कि आपको ये summary स्टोरी अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। Thank you so much for watching this video. दुआओं में खास याद रखिएगा।